दोस्तों आप सभी ने सुना होगा कि हमें स्वस्थ रहने के लिए हलका गुनगुना पानी पीना चाहिए लेकिन फिर भी 95% लोग गरम पानी के लाव को नजर अंदार करके धंडा पानी पीते हैं क्योंकि उसमें टेस्ट होता है हमारे बाडी में लगवक 70% पानी होता है इसके पंच तक्त्वत अगनी, वायू, जल, अकाश और धर्ती में जल का योगदान सबसे जादा होता है दोस्तों मैं इस वीडियो में गरम पानी पीने के उन आश्चरे जनक फाइदों के बारे में बताऊंगा जिसको आप शायद ही जानते होंगे और आपको गरम पानी पीने के लिए प्रेरित करेगा तो आये जानते हैं इसके फाइदे के बारे में पहला फाइदा तो यह है कि अपचने में बहुत ही हलका होता है जिसमें ये बॉडी में जल्दी अपजाब हो जाता है और अपच और गैस की समस्या को दूर करता है इसका दूसरा फाइदा यह है कि बॉडी की गर्मी और टॉक्सिंस वो पसीने के जरिये बाहर निकलता है गरम पानी पीने से बॉडी का टेंपरेचर पड़ता है और फिर बॉडी अपने आपको ठंडा करने के लिए पसीना निकलना चुरू कर देती है जिससे बॉडी में पह होते हैं उनने सुबह खाली पेट रोज गुनुरा पानी पीना चाहिए गर्म पानी का चौता फाइदा यह है कि यह वजन कंट्रोल करता है यह बॉडी से एक्सेस जो चर्वी होती है ज्यादा फैट होता है उसको कम करता है इसलिए मोटापा दूर करने में भी काफी कारग गर्म पानी पीने का चटा फाइदा यह है कि सर्दी जुखाम खासे जैसे रोगों को यह दूर रखता है क्योंकि यह स्वास नली में म्योकस जमा नहीं होने देता और साइनस जैसी समस्या को भी दूर रखता है गर्म पानी एक नैचरल डिटॉक्स ट्रिंग है बहुत से ल गर्म पानी जोडो के रोगों को दूर करता है जिससे कभी भी जॉइंट्स के रोग नहीं होते हैं गर्म पानी पीने से कब्ज नहीं होता क्योंकि खुद पचने में असान होता है और साथ साथ भोजन को भी पचाने में मदद करता है इसलिए आप अपने जीवन शैली में गरम पानी को जरूर अपनाएं और टेली बीसिस पे कम से कम सुबह एक गिलास खाली पे गरम पानी जरूर पी है